चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है कि Rutherford scattering experiment when a projectile Z one and mass M one approach a target a target of the nucleus Z two, ठीक ना। Rutherford अल्फा scattering experiment आप पढ़े होगे प्यारे बच्चों, तो उसमें क्या होता है, जो अल्फा पार्टिकल होता है ये कुछ नहीं है, हीलियम न्यूक्लियाई है, ठीक है ना, और वो न्यूक्लियस को अप्रोच कर रहा है, ठीक है। तो ये अपना न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस को अगर अप्रोच कर रहा है तो ये बहुत दूर से मान लो यहाँ से आ रहा है और न्यूक्लियस को अप्रोच कर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर उसको कुछ वेलोसिटी दिया होगा, इनिशियल वेलोसिटी भी, जब टाइम ज़ीरो होगा, ठीक है, क्योंकि अपने आप तो जाएगा नहीं, तो कुछ वेलोसिटी दोगे न्यूक्लियस को अप्रोच कराओगे, यहाँ न्यूक्लियस के पास इसको भेजोगे तो होगा क्या कि इसकी न्यूक्लियस की हाँ projectile अब चार्ज, इस पे जो चार्ज है वो जेड वन है अल्फा ये projectile पे, एंड the nucleus की चार्ज यहाँ से जेड टू है, मतलब ये चार्ज क्यू टू है, ये चार्ज क्यू वन है, ठीक ना। अब यहाँ पे जो है क्लोजेस्ट डिफरेंस, जो सबसे पास का, जितना ज़्यादा पास आ सकता था, क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच, वो are not है। तो this is basically जो मान लो यहाँ तक अल्फा पार्टिकल आया और यहाँ आप पे स्टॉप हो गया, रुक गया, क्योंकि उसकी स्पीड कम हो रही थी ड्यू टू रिपल्सन, तो उसकी स्पीड जो है वो ज़ीरो हो गई, और ये जो है डिस्टेंस are not है, that is called closest distance of approach, ठीक है ना। बात समझ में आया। उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है प्यारे बच्चों वो कम होगी, तो काइनेटिक एनर्जी कम होगी तो जाएगी कहाँ भाई, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट होगी, तो इस पॉइंट पे स्टॉप हो गया और ये न्यूक्लियस है। एनर्जी ऑफ projectile, तो इसकी एनर्जी पूछ रहा है, तो एनर्जी ऑफ projectile अगर देखोगे, एनर्जी ऑफ projectile, तो जो projectile है अगर उसकी एनर्जी देखोगे तो उसके पास kinetic energy half mass of projectile और उसकी स्पीड भी स्क्वायर, ठीक ना। तो ये कहता है energy of projectile is proportional to, किसके प्रोपोर्शनल होगा, तो यही तो यही काइनेटिक एनर्जी ही तो है projectile के पास, और ये जब यहाँ पर आएगा पॉइंट ए और पॉइंट बी पे, तो ये जो काइनेटिक एनर्जी है, this kinetic energy this kinetic energy converted into potential energy, converted into potential energy, क्योंकि धीरे धीरे काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो रही होगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि half capital M V square is equal to kinetic energy is potential energy यहाँ पे इनके बीच। तो पोटेंशियल एनर्जी कैसे लिखते हैं, याद करो इलेक्ट्रोस्टेट में दो चार्ज के बीच K naught Q one Q two sign के साथ उनके बीच का डिस्टेंस are not, तो यहाँ से one upon four pi epsilon naught, यहाँ से जेड वन जेड टू और यहाँ से are not, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो काइनेटिक एनर्जी है, अब ये पूछ रहा है कि kinetic energy proportional to product of Z one Z two, तो ये जो काइनेटिक एनर्जी है Z one Z to के प्रोपोर्शनल है, मतलब यहाँ से अपना ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा। Thank you.